मधवापुरु प्रखड के साहर घाट के बसवरिया भौगाची में विश्व कल्यान को लेकर दस दिवस्ये स्री सीता राम नाम जाप 108 कुंडलिये महायगे छट्थे दिनी जारी रहा जो 8 अपरेल तक शलेगे यह याग सीता मरी जिले के बगही धाम के दंडी बालक रागवेंदर सरकार जी महाराज के देखरिक में कराई जा रही है जहां साहर घाट बसवरिया उतरा लोमा पिह वैरा सलेंपुर मुख्या पटी शमेत दरजनों गाउं के लोग अपनी सेबात दे रहे हैं इस यग में 108 कुंडली जाप मंडप बनाया गया है जिसमें कुल 2700 जाप को द्वारा सिरी सीता राम जाम जाप निरंतर चलती है जापक मंडली में भारत के अने राजयो एबंग परोशी देश निपाल के भी जापक सामिल है जिसके रहने और खाने के अलग-अलग प्रवं इस समीटू द्वारा दी जाती है इधर सरधालों के मनोबृधी और ज्यान के लिए यद्या से आयक अथा वाचक द्वारा प्रवचन भी अनुस्रवन कराई जाती है इस मेले में लोगों की मनलवंजन के लिए टावर जूला नाव जूला ब्रेकडान समेत बच्चों के ल इसी तरह जन जीवक कल्यान संग आरेंपी मधवापूर इकाय के ग्रामिंग चिकिस्तिकों द्वारा निसुलक चिकिस्ता सीविल भी लगाई गई है जो 24 गंटे स्वास्त जाचकर प्रात्मिक उप्चार मुहियक कराते हैं चिकिस्तिकों ने बताया कि रोजाना एक हजार से अधिक लोगों का स्वास्त जाचकर निसुलक दवाई दी जा रही है इसी तरह अनपुन्ना भंडार द्वाला रोजाना कई हजार सरधालों को भंडारा खिलाया जाता है वहीं लोगों के आस्था के सामने भी सनगर में भी नतमस तक नजर आ रही है जहां रोजाना लाखों की संख्या में सधालों के भीर देखनी कुमती है भीर का आलम यह रहता है कि साम के समय बस्वरिया से लेकर करीब एक किलूमीटर की दूरी में जाम के कारण गारी रेंग ते नजर आते हैं हाला कि सारगार थना अध्यक्ष अर्विन कुमार की तचपरता और यह समिती के स्रम्दान से यतायाद को तुरंत बहाल कर लिया जाता है इस यह में 300 से अधिक ग्रामिन अपना स्रम्दान दे रहे हैं आये सुनते हैं नेपाल से आये हुए संत और यगे समिती के स्वेंग सेवकों ने आयोजन के बारे में क्या कुछी कहते हैं जाब करते हैं बहुत भीधी प्रवस्ता यहां परोशी देश नेपाल से भी कुछ लोग आये हुए है उन लोग भोजन बना रहे थे जैसा वहां हम लोग गये हैं उन लोग को समागरी कौन देते हैं भोजन बना निकले उनको संस्था से मिल रहा है यहीं अपने संस्था से ही मिलती है अर्थ तारिक तक लगातार चलेगी जब तक यग है क्या पर्चे हुआ आपका मेरा नाम हुआ निल महाराजी मिधला राम चले जैसिया राम कहां से है आप क्या नाम है आपका यहां क्या कर रही यग में आप अच्छा एक मंडप का भार उठाया है राम नाम जप में है कितने लोग है आपके टीम में समागरी कहां से मिलता है खाना का जग से मिलता है कैसा हो रहा है जग क्या कहेंगे बहुत अच्छा हो रहा है बहुत सुंदर जग जाड़ा है और सफल होगा जग कि आप लोग आप लोग आप लोग को मालूम है का लिए बाबा के कितने यक में आप सामिल हो चुक है ठीचिक कहां कहां से है आप लहाएं तो यहां पर क्या करते हैं आता जाब अवय। तो कितने लोग है इस केम्प में आप लोग 22 लोग है दूसर बंडारी है तो सब लोग खाना बनाते हैं समान मिलता है कैसा लग रहा है यहां पर अनन्द आ रहा है तीन बार आप इस बाबा के जग में सामिल हो चुके हैं क्या नाम हुआ आपका धन्यवाद जैसे फुल हड़ हुआ जैन अगर और यहां क्या लग रहा है देखते होंगे कितना सरधालू आ रहा है बहुत भीर भरा का चल रहा है बहुत भीर चल ला है चलिए जैसी राम बताएए आज कितना मारीज को देखा गया यहां पर नौसो ए कर रहा है कि केंपेंच कर रहा हैं तो क्या लगता है अन्होंटर है आपका इतना संख्या में लोग आते हैं है या हैंदल कर स्खतुरल कर पाते हैं कुछ उलोग अभी थे जो बता रहे थे कुछ दावा नहीं है त话 सभा दूर्ण दिखालेना चाहिए कब तक चलेगी आप लोग का ये केमपेन जब तक ये जग चलेगी तब तक रहेगी क्या कहना चाहेंगे उन सर्धालों के लिए जो हमारे चैनल के माध्यम से आपको देख रहे हैं क्या संदेश देनेंगे उनको दिक्कत है कोई तू कहां आएंगे जगा के नाम बताएंगे ना कहां है आपका ये मंदब बना है उसके उत्तर है क्या नाम हूँ आपका दोक्र विमल कुमार चले धन्यवाद आपको अब बताएं इस यग में जो है क्या कुछ बेवस्थाई की गई है सर्धालों के लिए इतना बड़ा यग हो रहा है ग्रामिनों का स्वयोग मिल रहा है आसपास के गाउं का कि बहुत रही होका इनका में सरकार को हमारे ऐसे हैं कि जिनको बाग्म करते हो सब आते हैं यहां ऐसे से लोग दानी हैं जो भाबा के केवल दर्सन के लिए आते वही भगवान है जो इतना बड़ा जयत को चला रहे हैं अधन्य आप हमारे मदुबने न्यूस को फेजुक पे देख रहा है तो पेज को लाइक करें यूटूब से देख रहा हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले